पांच जी तकनीक में सही कौशल रोजगार की गांटी भारत विश्व पतल पर एक स्मार्ट, सुरक्षित और स्वदेशी निर्मान करने वाले देश के रूप में उभर रह है जिसके चलते अनुमान है कि भारत को पांच जी की पूरीक शमता का लग उठाने के लिए दो हजा है अभी भी कई ग्रामीन क्षेत्रों में इंटरनेट की सुविधा का अभाव है कई इंटरनेट संस्थाएं वी इस बात पर काम कर रही है कि समाज के हर व्यक्ति को एक खुला विशुस्तर से जुड़ा सुरक्षित और भरोसे मंद इंटरनेट की सुविधा मिले जैसे लगभग सभी बढ़े क्षेत्र आज के समय में इंटरनेट पर निर्भर है समाज के हर वर्ग एवं क्षेत्र की लोगों तक सुरक्षित और भरोसे मंद इंटरनेट पहुँचाना बहुत आलोक पांडिय तकनीकी कैरिभा सलाहकार जरूरी है जिससे सभी के पास समान अधिकार और डिजिटली आगे बढ़ने की संभाव नाएं हों अगले एक से दो वर्षों में तकनीकी द्वारा देश एवं दुनिया में बहुत बड़े परिवर्तन होने जा रहे हैं जिनके बारे में हम सभी को जरूर जाग रोक रहना चाहिए जिससे हम सभी समाज को इंडिस्ट्रियल ये है जरूरी स्किल्स नई तकनीक में एक सफल केरिया बनाने के लिए आपको कुछ कोशल में निपुन होना हुगा और इन डोमेन में अपनी योग्यता का निर्मान करना हुगा इसके लिए प्रोग्रामिंग कोशल जावा, पायथन, MSSQL, सुरक्षा, वा ग्रेट करने की क्षमता, Big, Data Analytics, Cloud, Computing, IoT जरूरी हैं, IoT, Automation एवं Robotics, जैसी तकनीक लोगों के सोचने, समझने, रहन सहन एवं कमाने तक जैसी बुनियादी जरूरतों को पूरी तरह से बदलने का काम करेगी, इसलिए युवा, जितनी जल्दी दी गई तकनीकियों में से, बे 20 करोड कुशल जनशक्ती की आवश्यक्ता होगी, टेली कॉम सेक्टर स्किल, काउंसिल, टी एससी, द्वारा किये गए एक अधेयन के अनुसार, 2025 तक भारत में, 5 जी तकनीकी में 22 मिलियन कुशल, पेशिवरों की आवश्यक्ता होगी, युवाओं के लिए वर्तमान में तक अकर्शित एवं प्रभावित करेगी हैं, जिसके तेयारियां अभी से शुरू कर दी गई हैं, इसके तहत लगभग एक, GBPS से लेकर 100 GBPS, तक हाई स्पीड देने पर विचार चल रहा है, इसके जरिया अधिकाधिक, रोजगार का स्रिजन होगा, भारत विश्व पतल पर एक स्मार्ट, सुरक्षित और स्वदेशी निर्मान करने वाले देश के रूप में उभर रहा है, जिसके चलते राश्ट्रिय, दूर संचार कौशल निकाय का अनुमान है कि किसी एक में भी खुद को स्किल्ड कर लेगा, उतनी ही जल्दी वो रोजगार परक बन जाएगा, भा अपने मुख्य शहरों में पांच ची इंटरनेट सेवा शुरू करने का एलान कर दिया,